चुनावी सीजन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर से बड़ा दावा किया है। पश्चिम बंगाल में कृष्णानगर लोकसभा सीट से बीजेपी उम्मीदवार Amrita Roy से बात करते हुए pm modi ने कहा कि ED के जब्त पैसे को मैं गरीबों के बीच बांटना चाहता हूं। मिली जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि मैं आपसे एक सलाह ले रहा हूं। बंगाल में ED वालों ने करीब तीन हजार करोड़ रुपए इनका अटैच किया है। ये पैसा गरीब लोगों का है और मेरी इच्छा है कि मैं उन्हें यह पैसा वापस कर दूं। pm modi ने कहा कि बीजेपी के लोग बंगाल की जनता को यह जरूर बताएं कि ED के पास जो पैसे हैं वो उन्हें जरूर मिलेगा। चुनाव बाद अगर हमारी सरकार बनती है तो हम इसको लेकर कानून भी बनाएंगे। अब आपको बता दें कि ED की कार्रवाई से कितने रुपए जब्त हुए। केंद्र सरकार ने साल 2022 में प्रवर्तन निदेशालय की कार्रवाई को लेकर एक डेटा शेयर किया है। इस डेटा के मुताबिक साल 2004 से लेकर 2014 तक ED ने 112 रेड मारे थे, जो 2014 से लेकर 2022 तक बढ़कर 3000 के पार पहुंच गया। केंद्र के मुताबिक 2014 से लेकर 2022 तक ED की टीम ने करीब निन्यानवे हजार तीन सौ छप्पन करोड़ रुपए जब्त किए। वित्त मंत्रालय के मुताबिक जिन मामलों में ED ने छापेमारी की कार्रवाई की, उनमें से 23 मामलों में आरोपी व्यक्ति और संस्था के कोर्ट ने भी दोषी ठहराया। मंत्रालय के मुताबिक कोर्ट ने दोषी ठहराए जाने की वजह से सरकार को आठ सौ उनहत्तर दशमलव तीन एक करोड़ रुपए मिले। 2022 से लेकर 2024 का डेटा ED की ओर से नहीं दिया गया है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मुताबिक ED ने 3000 करोड़ रुपए पश्चिम बंगाल से जब्त किए हैं। इसी के साथ अभी चर्चा करेंगे कि जब्ती की प्रक्रिया क्या होता है। सबसे पहले हम इस पर विस्तार से चर्चा करते हैं। धन शोधन कानून यानी पीएमएलए ने ED को पैसे जब्ती का अधिकार दिया है। ED जब छापेमारी की कार्रवाई करती है तब उसे जो रुपए या फिर सामान मिलते हैं वो उसकी रिपोर्ट तैयार करवाती है। इस रिपोर्ट पर आरोपी व्यक्ति के साथ साथ ED के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर की हस्ताक्षर करते हैं। रिपोर्ट तैयार होने के बाद ED पैसों को बैंक में अकाउंट खुलवाकर जमा करवा देती है। साथ ही रेड के दौरान मिले सामान को लिफाफे में डालकर लॉकर में रख दिया जाता है। बिजनेस स्टैंडर्ड्स अखबार के मुताबिक ED उन संपत्तियों को जब्त करती है जिसका स्रोत बताने में आरोपी नाकाम रहते हैं। उदाहरण के लिए रेड के दौरान किसी भी आरोपी के घर में अगर 5 लाख रुपए मिलते हैं और आरोपी उस पैसे का स्रोत बताने में सफल रहता है तो उसका रुपया जब्त नहीं किया जाता है। स्रोत बताने में असफल रहने पर पैसा जब्त कर लिया जाता है। जब्त की पैसे जांच एजेंसी पर्सनल डिपॉजिट अकाउंट में जमा किया जाता है। सबसे बड़ा सवाल ये है कि ED इन पैसों का क्या करती है। जी हाँ, सबसे बड़ा सवाल है कि ED इन जब्त पैसों का क्या करती है। इस सवाल को विस्तार से जानते हैं।
पॉइंट टू पॉइंट आपको समझाते हैं। पहला ये कि कोर्ट के फैसले का इंतजार किया जाता है। कोर्ट अगर आरोपी के पैसे को सही मान लेती है तो ED उस पैसे को उसके मालिक को लौटा देता है। दूसरा ये कि कोर्ट में पैसा अगर गलत माना जाता है तो ED उस पैसे को केंद्र सरकार के पास भेज देती है। केंद्र के पास जाने वाले इस पैसे को पब्लिक मनी कहा जाता है। दिल्ली हाईकोर्ट ने हाल ही में एक आदेश भी जारी किया था और छापेमारी के दौरान तीन सौ पैंसठ दिन के भीतर अगर प्रवर्तन निदेशालय आरोप साबित कर पाने में नाकाम रहती है तो उसे जब्त सामान लौटाने होंगे। कोर्ट ने यह फैसला Bhushan power and steel limited यानी बीपीसीएल के महेंद्र कुमार खंडेलवाल के दायर याचिका पर सुनाया था। जानकारों का कहना है कि कोर्ट ने यह फैसला पीएमएलए के सेक्शन एट थ्री के तहत लिया था, जिसमें संपत्ति की सीज करने और उसमें टाइम पीरियड का जिक्र है। इस तरह की तमाम खबरों से रूबरू होने के लिए PunjabKesari.com को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।